अगर आप रोज़ रोज़ रोटी, सब्ज़ी और वही बोरिंग नाश्ता खाकर हो गए हैं बोर, तो आप 1 कप चावल के आटे से ये बहुत ही मज़ेदार आप नाश्ता बना सकते हो। आपको यकीन मानिए ये इतना टेस्टी नाश्ता बनेगा ना तो बच्चे तो रोज़ कहेंगे कि मम्मा यही नाश्ता बनाओ। बनाना बेहद ही आसान है, बहुत ही कम सामग्री से ये जो नाश्ता है बन के तैयार हो जाता है और इतना टेस्टी लगता है ना कि क्या बोला जाए। तो welcome back to my channel Our Foody Mom, मैं आपकी Host एंड Dost Neetika Singh. आज जो मेरी रेसिपी है ना वो चावल के आटे की पूड़ी की रेसिपी है। तो गाइस बिना देर के चलिए बनाना शुरू करते हैं, let's start. इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आप एक कढ़ाई या पैन जो आपके पास हो वो ले लें, उसमें 1 कप के करीब पानी डाल दें और उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें। उसके बाद उसमें मैंने यहाँ पर आधा चम्मच के करीब Chilli Flakes डाला है। आप चाहे तो मिर्च पाउडर का भी यूज़ करते हैं या हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद 1 चम्मच के करीब अजवाइन डाल दें और फिर उसमें 1 चम्मच के करीब साबुत जीरा डाल दें। फिर उसमें 1 चम्मच के करीब आप Oil डाल दें और फिर इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया डाल दें। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको ना पसंद हो तो। इस फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आता है और देखने में भी पूरी है ना काफ़ी टेस्टी बनता है, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसको अच्छे से मिला लें। बस 1 सेकेंड इसमें बॉयल आना चाहिए। बॉयल आ चुका है तो चलिए अब इसमें हम मेन सामग्री डालते हैं। ये मैंने आधा कप के करीब चावल का आटा लिया है, यानी जब 1 कप आप पानी डालें ना उसमें आधा कप के करीब चावल का आटा डालें। ये सबसे परफेक्ट मेज़र है। इसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और इस तरह से इसको मिला लें, काफ़ी अच्छे से मिला लें। अब क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और बस इस तरह से मिला लें, अच्छे से मिला लें ताकि जो हमारा आटा है ना सभी मसालों में अच्छे से मिल जाए। और इस तरह से मिला लें। मिलाने के बाद अब हमें क्या करना है कि इसे कवर करके हमें 10 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जो हमारा चावल का आटा है ना अच्छे से फूल जाए। तो 10 मिनट हो चुके हैं, इसको एक इस तरह से आप भरगोने में निकाल लें, इस तरह से निकाल लें और निकालने के बाद थोड़ा सा Oil हाथ में ले लें और इस तरह से बस इसमें आटे में फैला दें और इसको अच्छे से मिला लें। काफ़ी अच्छे से इसको मिला रही है, हल्का सा गर्म है इसलिए मेरे हाथ से हो नहीं रहा है, लेकिन काफ़ी अच्छे से हो जाता है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मिल गया है। बस इस तरह से मैश कर लें आटे को, ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा मैश कर ले। तो गाइज़ इस तरह से मैंने मैश कर लिया सारे आटों को। तो अब क्या करना है, इसका एक पूड़ी के साइज़ का हमें लोइया लेना है। इस तरह से पूड़ी के साइज़ का लोइया ले लें और उसको थोड़ा सा Oil लगाकर मैं यहाँ पर बेलूँगी। आप चाहे तो आटे का भी, सूखे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं।
इस तरह से इसको बेल लें और जो साइड साइड में जो फट रहे हैं ना, इसका बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, इसका भी इलाज है। इस तरह से कटोरी ले लें और कटोरी की सहायता से इस तरह से कट कर लें और बाकी की चीज़ों को हम इस तरह से इस आटे में मिला लेंगे और फिर जब हम दोबारा पूड़ी बनाएंगे ना तो उसका यूज़ कर लेंगे। इस तरह से हमारी ये पूड़ी बन के रेडी हो गई है। तो देखने में काफ़ी टेस्टी लग रहा है, देखने से इतना टेस्टी लग रहा है तो बनने के बाद कितना यमी बनेगा। इसके बाद Oil को आप गर्म कर लें, मीडियम टू हाई फ्लेम में हमें Oil को गर्म करना है और इसको अच्छे से अलट पलट करके हमें फ्राई करना है। तो गाइस अगर आपको वीडियो मेरा थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो गाइस हमें इस तरह से अलट पलट करके काफ़ी अच्छे से पूड़ी को फ्राई करना है। तो कोई कह सकता है कि ये chawal ke aate का आपने ये nashta बनाया है, बहुत ही बेस्ट nashta बनता है। आप इसे सफ़र में भी ले जाएँ, तीन चार दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला और रुई से भी सॉफ्ट ये nashta बनेगा, इसकी गारंटी मेरी है। इसमें सब्ज़ी वगैरह कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ नॉर्मली सॉस, चटनी या अचार के साथ भी इसको खा सकते हैं या आप प्लेन भी खा सकते हैं। तो गाइस ये हमारा सुपर सॉफ्ट nashta बन के रेडी है, जो खाना बहुत, जो बनाना बेहद ही आसान है, खाना तो मतलब सबके मुंह में पानी छूटने ही वाला है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और तो ये हमारा पूड़ी जो है आज chawal ke aate का जो मैंने ये पूड़ी आपके साथ recipe शेयर की है, ये इतना मतलब सुपर सॉफ्ट बनेगा ना, आपको यकीन मानिए आप इसे बार-बार बनाना चाहोगे। मैं इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ, देखिए गाइस कितना सॉफ्ट बना है। इतना तो हमारा नॉर्मल आटे का भी सॉफ्ट नहीं बनता जितना ये chawal ke aate का सॉफ्ट बना। और स्वाद तो क्या कहना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तो अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।